Hello my dear friend, you are again welcome to Wireless Era, the session of SGP means switch gear and protection. तो हमको बेहद कहते हुए खुशी हो रही है कि हमारा जो सेकेंड चैप्टर है जो कि Electrical Fault है, इसमें भी हमने अ, दो वीडियो अपलोड कर दिया और केवल और एक दो वीडियो बचे हुए हैं जिसमें हम इस चैप्टर को बहुत आसानी से कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले वीडियो में हमने Electrical Fault के बारे में बताया कि Electrical Fault जो होता है दो प्रकार का होता है, सिमेट्रिकल असिमेट्रिकल फॉल्ट होता है, फिर से unsymmetrical फॉल्ट होता है। unsymmetrical फॉल्ट में हमारे तीन टाइप के फॉल्ट होते हैं, line to ground, line to line ground, line to line ground. तो इसको अगर आपने नहीं देखा, एज वेल एज इसके बाद हमने percentage Reactance बताया, इसका क्या नीड होता है हमारे SGP में, Switch gear and protection में, कैसे शॉर्ट सर्किट करंट हम फाइंड करते हैं with the help of numerical as well, हम आपको बहुत ही अच्छे से हम पिछले वीडियो में बताए हैं। तो अगर आपने नहीं देखा तो कर क्या रहे हैं, please go in a playlist and watch the video. So आज का वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है, लेकिन बहुत ही कंसेप्चुअल वीडियो होने वाला है। आज के हम आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं बहुत बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि है effect of different type of fault. मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ फॉल्ट का क्या इफेक्ट है हमारे स्टेबिलिटी पे, मतलब जो हमारा इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम है, हमारे घर में जो भी इक्विपमेंट हम यूज करते हैं, तो उसका स्टेबिलिटी पे क्या डिपेंड है फॉल्ट का। अगर फॉल्ट होगा तो हमारा स्टेबिलिटी का क्या इफेक्ट होगा, देखिए हम देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic. So let's, uh, let I am going to start the topic. Please watch the uh, watch the video at the till the end. If you watch the video till the end, then again, uh, अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो don't forget to comment here. तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो stability of the power system is inversely proportional to its faulty current. जो हमारा फॉल्टी करंट होता है उससे हमारा स्टेबिलिटी जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। कैसे होता है आपको हम समझाएँगे अभी, प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। And the system faulty current is also inversely proportional to impedance. देखिए impedance के भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है हमारा फॉल्टी करंट और स्टेबिलिटी के भी। देखिए हमारा स्टेबिलिटी है और ये फॉल्टी करंट है। जो स्टेबिलिटी होता है देख सकते हैं ये फॉल्टी करंट का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। सेम है यार, जो हमारा impedance है, impedance जो है, impedance के भी फॉल्टी करंट जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये तो हमने मतलब थ्योरेटिकली पढ़ लिया, लेकिन हम प्रैक्टिकली कैसे समझेंगे? देखिए प्रैक्टिकली कैसे समझेंगे, प्रैक्टिकली हम यहाँ समझेंगे। आप जानते हैं कि ये हमारा impedance होता है, impedance का formula Z equal to root में आर स्क्वायर, मतलब रेजिस्टेंस का स्क्वायर और मतलब रिएक्टेंस का होल स्क्वायर होता है। तो यहाँ से जब भी आप जानते हैं शॉर्ट सर्किट होता है, शॉर्ट सर्किट होता है या कोई भी फॉल्ट होता है, तो हमारा वहाँ पर रेजिस्टेंस का वैल्यू घटता है। जब रेजिस्टेंस का वैल्यू घटेगा तो हमारा impedance घटेगा, impedance घटेगा तो impedance घटेगा तो क्या होगा, हमारा फॉल्ट ज़्यादा होगा। क्यों? जब फॉल्ट हो रहा है तो रेजिस्टेंस कम हो रहा है, तो रेजिस्टेंस कम हो रहा है तो हमारा फॉल्ट जो हो रहा है वो ज़्यादा हो रहा है। दैट द रीज़न वाई जो हमारा impedance ऑफ सर्किट है, जब भी impedance अगर घटेगा तो हमारा फॉल्टी करंट जो होगा ज़्यादा होगा। कैसे आप समझ सकते हैं ना, अगर मान कर चलिए एक वायर है, वायर है, इस वायर में अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी तो ऑब्वियसली इसमें जो करंट की वैल्यू हो वो ज़्यादा होगी। तो यही कारण है कि हमारे मतलब जब भी फॉल्टी करंट ज़्यादा होगा, फॉल्टी करंट ज़्यादा होगा तो हमारा impedance का वैल्यू कम होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस कम हो जा रहा है। जब रेजिस्टेंस कम होगा तो impedance कम हो जाएगा, ये तो जाहिर सी बात है। अगर पहला देखें कि स्टेबिलिटी फॉल्टी करंट से क्या है, बिल्कुल यहाँ से क्लियर है कि जैसे हमारा ये कोई वायर है, ठीक है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, अगर इसमें फॉल्टी करंट नहीं बह रहा है, एक नॉर्मल करंट बह रहा है, नॉर्मल करंट, नॉर्मल करंट इसमें बह रहा है, तो हमारा स्टेबिलिटी जो है मेंटेन रहेगी। लेकिन जैसे ही हमारे इस वायर में फॉल्टी करंट डेवलप हुआ तो हो सकता है कि जिसका जो शेप साइज़ है उसको चेंज कर दे, या हो सकता है कि हमारे जो इंसुलेशन है उसको ऊपर हमारे वायर के इसको गला दे, तो क्या होगा, हमारा जो स्टेबिलिटी है वो मतलब क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। तो फॉल्टी करंट जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है हमारी स्टेबिलिटी का, राइट। यहाँ से आपका कंसेप्ट का बिल्कुल हमने क्लियर कर दिया कि स्टेबिलिटी जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे हमारे फॉल्टी करंट कम होना चाहिए। फॉल्टी करंट कम होगा तभी हमारा स्टेबिलिटी ज़्यादा मिलेगा, अगर फॉल्टी करंट ज़्यादा हुआ तो हमारी स्टेबिलिटी बहुत ही कम हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या मिलता है, देखिए फॉल्टी करंट मतलब दोनों में डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, तो यहाँ से मैथ का अगर फॉर्मूला लगाए तो स्टेबिलिटी जो होगा impedance ऑफ सर्किट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। कैसे, हाँ, यही हमने बताया कि रेजिस्टेंस का वैल्यू जी, मतलब जीरो हो जाता है शॉर्ट सर्किट का मतलब कंडीशन में। अगले वीडियो में हम शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे आप जान लीजिए जब भी आपका शॉर्ट सर्किट होता है तो हमारा रेजिस्टेंस का वैल्यू जो होता है सर्किट में कम हो जाता है, दैट द रीज़न हमारा impedance कम हो जाता है। तो यहाँ से बिल्कुल क्लियर है, देखिए जो फॉल्टी करंट है वो स्टेबिलिटी के भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और जो हमारा फॉल्टी करंट है वो impedance ऑफ सर्किट के भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ से हमारा क्या आता है फाइनली, फाइनली स्टेबिलिटी जो होता है impedance ऑफ सर्किट के मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने वही लिखा है, so that so that the stability directly proportional to the impedance of faulty path. मतलब जैसे जितना ज़्यादा हमारा impedance होगा, जितना ज़्यादा impedance होगा उतना ज़्यादा हमारा स्टेबिलिटी होगी। तो स्टेबिलिटी जो है हमारा impedance का अब सर्किट का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो कल के वीडियो में हम short circuit versus, short circuit versus overload पढ़ने वाले हैं। तो आज के वीडियो बहुत ही छोटा वीडियो है जिसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस किया कि स्टेबिलिटी पर क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम पे। तो आपने देखा कि जो भी स्टेबिलिटी है वो स्टेबिलिटी जो है फॉल्टी करंट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और जो impedance है सर्किट का वो भी जो है फॉल्टी करंट का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। लेकिन जो हमारी स्टेबिलिटी है कब ज़्यादा होगी, जब impedance ऑफ सर्किट ज़्यादा होगा, क्योंकि ये दोनों जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। श्योर आई होप आपको इस वीडियो में हमने समझाने की पूर्ण कोशिश की है। अगर तभी भी आपको कोई भी कंफ्यूजन हो don't forget to comment here. तो again I am saying don't forget to share my channel as well as don't forget to comment if you have any problem. Thank you.